नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel Lalit Jyotish samadhan में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि कहीं आपको किसी की baddua to nahi लग गई, किसी का श्राप तो नहीं लग गया, जिसके कारण आपके जीवन में समस्याएं बढ़ती हुई चली जा रही हैं। आप इलाज तो करा रहे हैं जादू टोने भूत प्रेत तंत्र मंत्र का, लेकिन आपको किसी की बद्दुआ लग गई है। अगर सच में आपने किसी का बुरा किया है, या तो आप अपने घमंड में चूर थे, अपनी शक्ति के मोह में चूर थे, और इस कारण से आपको किसी गरीब की या किसी असहाय व्यक्ति की या ऐसे व्यक्ति की जो उस समय में आपके सामने कमज़ोर था, उसकी आपको बद्दुआ लग गई है, तो यकीन मानिए ये बद्दुआ आपकी बर्बादी का कारण बन सकती है। बहुत सी बार ऐसा होता है कि व्यक्ति अपनी स्वयं की रिश्तेदारी में या अड़ोस पड़ोस में या जहां काम करता है वहां किसी न किसी कारण से किसी की बद्दुआ ले लेता है, और जब उस व्यक्ति के मन में से ऐसी आह निकलती है कि जा तेरा सत्यानाश जाए, या जा भगवान देख रहा है वो तुझे भी देखेगा। कभी-कभी ऐसा होता है कि उस समय पर उस व्यक्ति की जुबान पे या तो सरस्वती बैठी होती है या किसी ना किसी प्रकार का ऐसा मुहूर्त चल रहा होता है जो आपको जाकर लग जाता है, और जिस व्यक्ति को ये श्राप लगता है वो धीरे-धीरे कंगाली की तरफ बढ़ने लगता है, बीमारियां उसकी बढ़ने लगती हैं, किसी ना किसी प्रकार की नशे की आदत उसे लग जाती है और उसके जीवन में से सुख समृद्धि जाने लगती है। जिस भी काम में हाथ डालता है वो पूर्ण नहीं हो पाता, लोग उसकी मदद नहीं करते और उसका व्यवहार भी लोगों के प्रति ठीक नहीं रहता, जिस कारण से वो बर्बादी की कगार पर पहुंचने लग जाता है। अब हम इसके उपाय की तरफ चलते हैं कि जाने अनजाने में अगर आपसे ऐसी गलती हो गई है तो क्या किया जाए। सबसे पहले तो अपने इतिहास में जाके देखिए कि आपसे वो क्या गलती हुई थी, उस गलती को सुधारने का प्रयास कीजिए। अगर वो व्यक्ति अवेलेबल है अभी तो डायरेक्ट जाके उससे माफ़ी मांग लीजिए। अगर पैसों के लेन देन में कोई गड़बड़ हुई है तो वो उसे दे दीजिए, नहीं तो किसी असहाय व्यक्ति की आप मदद कर दीजिए। अब चलते हैं उपाय की तरफ कि उपाय में क्या करना है आपको। आपको क्या करना है, पूजा वाली दुकान से जाके शुद्ध कपूर लेना है, अच्छी क्वालिटी का। 60 से 70 ग्राम, 100 ग्राम तक आपको कपूर ले लेना है और खस की जड़ लेनी है आपको 100 ग्राम। ये आपको पंसारी की दुकान से, जहां से पूजा पाठ का सामान मिलता है, वहां से आसानी से मिल जाएगी। दोनों का पाउडर बना लें। कपूर का पाउडर बहुत आसानी से बन जाता है। खस की जड़ को आपको थोड़ा मिक्सी में पीसना पड़ेगा। पूरी तरह खस की जड़ ना भी पिसे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसे एक डिब्बे में रख लें।
पूजा वाली जगह पर अगर आप किसी प्रकार का जाप करते हैं, पूजा पाठ करते हैं, तो पूजा करने के बाद इसमें 3 बार आपको फूंक मारनी है। और सुबह आपको क्या करना है, एक पानी की बाल्टी में थोड़ा सा इसका पाउडर डाल लेना है और सुबह शाम आपको नहाना है। 11 दिन तक आप ये काम करेंगे तो 11 दिन में ही आपकी जितनी भी समस्या थी उनसे आपको निजात मिलनी शुरू हो जाएगी और आपको राह दिखाई दे जाएगी कि इस समस्या के लिए आपको अब क्या करना है और समस्या का समाधान आपका हो जाएगा। नहीं तो आपका रास्ता निश्चित तौर पर मिल जाएगा कि मुझे अपने जीवन में किस दिशा में अब आगे बढ़ना है। तो दोस्तों, ये हमने छोटा सा प्रयोग बताया कि अगर आपको किसी प्रकार की बद्दुआ लग गई है तो आपको क्या करना चाहिए। और आप Mafi Prathna ज़रूर करें। अगर आपने Mafi Prathna की वीडियो नहीं देखी हमारी तो आप YouTube पर टाइप कर सकते हैं lalit jyotish samadhan Mafi Prathna, वो वीडियो आपको YouTube पर मिल जाएगी। इस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा, वहां जाकर भी आप इस वीडियो को दे सकते हैं और आई बटन में भी इसका मैं लिंक आप लोगों को दे दूंगा। जो भी भाई बहन हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके और बेल का बटन दबा लें ताकि नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। यहाँ आप सभी को मैं जानकारी देना चाहूँगा, जो भी भाई बहन भूत प्रेत जादू टोने नकारात्मक ऊर्जा की समस्याओं से बहुत ही ज़्यादा ग्रसित हैं और स्वयं से अपनी तरफ से कुछ भी कर पाने में सक्षम नहीं है, वो lalit jyotish samadhan पर क्रिया करवा सकते हैं। यहाँ हम क्रिया का काम करते हैं, क्रिया के माध्यम से उसके शरीर में जो भी मलिनता लगी हुई है, नकारात्मकता लगी हुई है, उसका काट करते हैं। तो जो भी भाई बहन करना चाहते हैं वो हमारे नंबर पर जो आपको स्क्रीन पे मिल जाएंगे, कॉल करके या व्हाट्सएप करके आप अपनी क्रिया बुक कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। मिलेंगे इसी तरह की जानकारी के साथ अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय श्री राम।